नमस्कार साथियों कैसे आप लोग आसा आप लोग अच्छे होंगे फ्रेंट्स आज हम आपसे बात करेंगे पश्रिम बंगाल लोगसभा चुनाव को लेकर के अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाश्ट तक देखें वीडियो पसंद मता आपया कि इसट नहिंगे वीडियो को शेयर करें गुचीं में वधान सपर उंकार के ऐर तरुपने कि सेहयर और सीथे जो है कि लोक सभा सीटों में कनवर्ड करें तो किसको खाते में कितनी सीटे जा रही है क्या भारती जिंदा पार्टी को नुक्षान होगा या ममताब एनरजी को फायदा होगा यह सारी चीजे उसी विधान सभा 2021 के मिले हुए मद्ध पत्सत के आधार पर हम आपको बताने वा 2.69 था बीजेपी की बात करें तो 2019 में बीजेपी को 18 सीटे मिले थी वोट परसंटेज 40.64 परसंट था वहीं कॉंग्रेस को 2 सीटे मिली लगबग 5.67 परसंट वोट मिला CPIM को कोई भी सीट वहाँ पर नहीं मिले 6.34 परसंट वोट मिला तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 2019 के लोग सभा में TMC को 22 सीटे मिले थी और भारती जंदा पार्टी का परसंट काफी अच्छा था बीजेपी ने 18 सीटे जोगे जीती वोट परसंटेज में लगबग 3.75 परसंट का जोगे डिफरेंस था लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से बीजेपी ने अच्छा परसंट 2014 के मुकाबले 2019 के लोग सभा चुनाओं में परश्री मंगाल में किया था अब आपके सामने हम आकड़े रख रहे हैं परश्री मंगाल विधान सभा चुनाओं 2021 का 2020 में पश्री मंगाल में जो विधान सभा चुना हुआ उसमें बीजेपी और टीमसी में सीधी सीधी लडाई देखने को मिली 2020 की चुनाओं के नतीजे आपके सामने में बताऊं कि टीमसी को यहाँ पे 215 सीटे मिली बीजेपी को 77 सीटे मिली कॉंग्रेस को 0, CPM को 0 और अनिको 2 सीटे मिली तो इस तरीके से आप देख सकते हैं बश्री मंगाल 2021 विधान सभा चुनाओं के नतीजे वोट परसंटेज की बात करें तो 47.94 परसंट वोट टीमसी को मिला वहीं बीजेपी को 38.13, कॉंग्रेस को 2.93 वहीं CPM की बात करें तो CPM को 4.73 परसंट वोट मिला तो यह वोट और सीटे हैं 2021 के विधान सभा चुनाओं की अब हम इसनको अगर लोग शभा में कनवर्ट करेंगे तो किस तरीके से किसके खाते में कितनी सीटे जा सकती है वो आगड़े आपके सामने रखते हैं 2021 विधान सभा चुनाओं में मिले वोटों को 2021 की विधान सभा चुनाओं के अनुशार वहीं बीजेपी की बात करें तो बीजेपी के खाते में 2021 की विधान सभा चुनाओं के अनुशार 10 सीटे जा सकती है यानि यहां से आप देख सकते हैं कि 42 सीटों में भारती जंता पाटी के खाते में 10 सीटे और टीमसी के खाते में 32 सीटे जाती हुई दिखाई पड़ रही हैं ये 2021 के विधान सबाचनाओं के नतीजे क्यों अनुशार है तो यहाँ पर जो आकड़े हैं उस हिसाब से टीमसी को 10 सीटों का फाइदा हो रहा है वहीं बीजेपी की बात करें तो बीजेपी को पिशली बार की अपिक्षा 8 सीटों का नुकसान हो सकता है ये एन टीमसी 2021 के विधान सबाचनाओं के अनुशार 10 सीटे ज़्यादा दी जीद रही है बीजेपी को 8 सीट का नुकसान हो